sultanpur और amethi की सबसे पहले और सबसे तेज खबर।
इस समय हमारे साथ मौजूद हैं अखिल भारतीय ब्राह्मण महासभा रा, रा के राष्ट्रीय अध्यक्ष पंडित राजेंद्र त्रिपाठी जी। हमारे साथ इस समय मौजूद हैं। इन इनसे दो दिन पहले इन पर कुछ आरोप भी लगे थे। आखिर क्या आरोप लगे थे, हम इनसे जानते हैं। पंडित जी, now 44 news channel में आपका हार्दिक स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
अभी दो दिन पहले आप पर कुछ आरोप लगे थे।
आरोप प्रत्यारोप पर तो मुझ पर लगते ही रहते हैं और जब एक्शन होगा तो रिएक्शन होगा, इंजेक्शन लगेगा तो दर्द की अनुभूति होगी। कुछ छद्म रूप वेशधारी राजनैतिक दलों से पोषित व्यक्ति अखिल भारतीय ब्राह्मण महासभा रा के बढ़ते हुए वर्चस्व को से घबरा करके संगठन को तोड़ने के लिए और हाईजैक करने के लिए, बदनाम करने के लिए अपने कुछ लोगों को भेजे थे, दो तीन लोगों को।
अभी दिल्ली महापंचायत में राकेश टिकैत ने हर हर महादेव का नारा दिया था। किसान आंदोलन में हर हर नहर महादेव नारा का मतलब क्या है?
चाहे वो हर हर महादेव बोलें, चाहे जय परशुराम बोलें, चाहे जय सिया राम बोलें, इस पर तो मेरा मानना है कि विवाद नहीं होना चाहिए। किसान मुसलमान भी है, हिंदू भी है, जो जिसके भी पास खेती है, किसान की कोई पर्टिकुलर एक जात तो है नहीं कि वो एक इष्ट देवता को ही करता है। अगर उन्होंने हर हर महादेव बोला तो इस पर किसी को आपत्ति नहीं होनी चाहिए।
बीजेपी लगातार बेरोजगारी को लेकर, रोजगार देने को लेकर जगह जगह पर बोर्ड लगा रही है, हमने इतने लोगों को रोजगार दिया। आखिर इन बोर्ड का मतलब क्या है जो लगा जगह रोजगार?
ये जो बोर्ड लगा रहे हैं बीजेपी, दिखावा बहुत करती है, केवल दिखावा, कि कार्य रूप इनका कहीं कुछ नहीं देखा, कोई नहीं देखा। स्मार्ट सिटी का भी ये तमाम बोर्ड लगा रहे हैं, कहाँ है? एक काम गिना दें ये। हम तो पूर्वांचल के रहने वाले, पूर्वांचल में जो गड्ढे थे सड़क पर, आज भी साढ़े चार साल बाद वो गड्ढे पट नहीं पाए, बन नहीं पाया। बेरोजगारी चरम पर है, नौजवान आंसू अपनी तकदीर पर बहा रहा है, कहाँ रोजगार दिया गया? महंगाई चरम पर है, विद्यालय में छात्र अपनी तकदीर पर आंसू बहा रहे हैं, किसान खेतों में आंसू बहा रहा है, क्या कौन सा विकास हुआ?
लगातार बढ़ते पेट्रोल डीजल के दाम और बेरोजगारी को लेकर विपक्ष लगातार रोड पर उतर रहे हैं। इस पर आने वाले 2022 में विधानसभा चुनाव पर क्या असर पड़ेगा?
पूरे देश की जनता को उतर जाना चाहिए महंगाई को लेके, बेरोजगारी को लेकर के, लगातार ये महामारी को लेकर के मौतें हुई हैं, हर दिशा में सरकार फेल हुई है। इसलिए पूरे देश और प्रदेश की जनता को सड़क पर उतर करके और इस अन्यायी सरकार जो पूरी तौर से फेल हो चुकी है, इसको हटाने के लिए सड़क पर उतर जाना चाहिए।
ये थे हमारे साथ अखिल भारतीय ब्राह्मण महासभा रा के राष्ट्रीय अध्यक्ष पंडित राजेंद्र त्रिपाठी जी। Now 44 के लिए रत्नेश अग्रहरी की रिपोर्ट।
sultanpur और amethi की सबसे पहले और सबसे तेज।